हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम आप लोगों को Baby Jacket बनाना बताएंगे। ये जैकेट हमने Baby को ओढ़ाने वाले एक बड़े से रुमाल से बनाया है। आप इसे चाहें तो कोई भी प्रिंटेड कपड़ा हो या उलेन कपड़ा हो, उससे इस जैकेट को बना सकती हैं। हमने तो सिर्फ़ और सिर्फ घर में यूज़ करने वाले एक बड़े से रुमाल से ही इसे बनाया है। तो आज हम आपको स्टेप बाय स्टेप इसको बनाना बताएंगे। ये बच्चों को पहनाने में बहुत ही खूबसूरत लगती है, तो इसको आसानी से बनाया भी जा सकता है। तो देखिए, हमने इसको इस तरह से बना करके रेडी कर लिया है। तो चलिए आज इस जैकेट को बनाना शुरू करते हैं। इस जैकेट को बनाने के लिए ये हमने कपड़ा ये वाला लिया है और हमने ये फोम लिया है। हमारे पास बनाने के लिए जैकेट बनाने वाली रुई नहीं थी, तो इसलिए हमने फोम का यूज़ किया है। तो फोम से आप अगर आपको बनाना रहे तो आप बहुत ही आसानी से घर पे जैकेट बना सकती हैं, क्योंकि ये हर जगह आपको आसानी से मिल जाएगा। तो देखिए, इस कपड़े की लंबाई हमने ली है छब्बीस इंच और चौड़ाई हमारे पास है अट्ठारह इंच। हमने इसकी लंबाई चौड़ाई कट नहीं की है, ये हमें ऐसे ही बना बनाया रेडीमेड रुमाल मिला हुआ था, तो इसी से हम जैकेट बनाना शुरू करेंगे। हमने कपड़े को इस तरह से डबल फोल्ड कर लिया है। अब इसे इस साइड हम रखेंगे और एक बार और इसे हम फोल्ड करेंगे। इस तरह से हम इसे फोल्ड करेंगे और जो भी हमारा थोड़ा सा इधर उधर निकला हुआ कपड़ा है उसे हम बाहर निकाल देंगे, क्योंकि हमें इसको कट कर देना है। इसकी चौड़ाई देखिए छः इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है। डबल पार्ट में इसे सिंगल करने पे तेरह इंच आ जाएगी चौड़ाई, यानी कि सिलाई के बाद ये बारह इंच आएगी। अगर हेल्दी बच्चों के लिए बनाना है तो आपको चौड़ाई इससे ज़्यादा रखनी होगी। तो एक साइड से हमने किनारी कट कर दी है, क्योंकि हमारा ये आउट एरिया जो है बहुत इधर उधर निकला हुआ है, तो उसे हम चारों तरफ से कट करेंगे। अब हम अपनी आर्मोल का निशान लगाएंगे, उसे भी हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ आर्मोल हमने थोड़ा ज़्यादा रखा है, क्योंकि हमें इसमें एक डेढ़ इंच की पट्टी लगानी है और हमने कंधी भी ज़्यादा रखना रखा है, क्योंकि जैकेट अक्सर मोटे कपड़े में हमें कंधी और आर्मोल दोनों चीज़ें ज़्यादा रखनी होती हैं, इसलिए हमने दोनों ही साढ़े पाँच पाँच इंच रखी है। अगर हेल्दी बच्चे हों तो उनका और भी ज़्यादा रखना होगा आपको। तो इसको इस तरह से हम कटिंग कर लेंगे। यहाँ का भी कपड़ा हम नीचे की साइड का कट करके बराबर कर देंगे और यहाँ साइड से हम इसकी कटिंग करके यहाँ से हम इसे अलग कर देंगे।
अब ये जो थोड़ा सा आगे निकला हुआ कपड़ा है इसे भी हम कट करके बराबर कर देंगे। तो देखिए जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा इधर उधर निकला हुआ था सभी को हमने कट कर दिया है। अब थोड़ा सा हम नेक की कटिंग करेंगे, तो पीछे वाला नेक हम थोड़ा सा ही कट करेंगे। लगभग आधे इंच हमने इसकी कटिंग की है। अगर ज़रूरत हुई तो आधे इंच और कटिंग करेंगे तो एक इंच इसकी गहराई हो जाएगी। और आगे की गले की गहराई हमने लगभग ढाई इंच रखी है। अगर हेल्दी बच्चे हों तो उनकी गले की गहराई तीन इंच रख सकती हैं। तो देखिए हमने इसकी कटिंग कर ली है इस तरह से।
ये हमारा आगे का और पीछे का दोनों पार्ट हमने कट करके तैयार कर लिया है। अब हम इसमें जो हमें इनर लगाना है उसकी भी हम कटिंग करेंगे। सेम इसी की साइज़ से उसकी भी कटिंग करेंगे। तो उसके लिए ये हमने कपड़ा लिया है। ये कपड़ा हमारा कॉटन का कपड़ा है। आप इसकी जगह चाहें तो कोई भी उलेन हो या वेलवेट का कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकती हैं। तो देखिए हमने इसकी लंबाई चौड़ाई सेम कटिंग की है। जो ऊपर वाला पार्ट की चौड़ाई जो है वही हमने नीचे वाले कपड़े की भी, इनर वाले कपड़े की भी सेम वही लंबाई चौड़ाई हमने कटिंग की है। तो इस बात का हमें ध्यान देना होगा कि अगर हमें ठंडे के लिए जैकेट बनाना है तो उसका आम कपड़े के हिसाब से इसकी चौड़ाई और लंबाई हमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखनी रखनी होगी, क्योंकि सिलाई के बाद ये काफ़ी ज़्यादा मोटा हो जाता है तो पहनने में इसकी चौड़ाई तंग हो जाती है, इसलिए हमें इसकी चौड़ाई थोड़ा सा ज़्यादा रखनी होती है। तो हमने उसी हिसाब से इसकी लंबाई चौड़ाई थोड़ा एक्स्ट्रा ली है। अब हमें इस तरह से कपड़े को रख करके सिलाई करना है। नीचे हमारा वो इनर वाला कपड़ा रहेगा और ऊपर से ये प्रिंटेड कपड़ा रहेगा। तो पहले हम इनर वाले को साइड में रखते हैं। अब इसकी सिलाई किस तरह से करना है वो पहले हम आपको बता दें। तो ये हम फोम रखेंगे, इस तरह से फोम को रखेंगे, फिर एक ऊपर वाले कपड़े को हम इस तरह से रख लेंगे, फिर उसकी उल्टी साइड करेंगे और कोई भी पुराना कपड़ा हो या कोई भी बेकार का कपड़ा हो उसको आप यहाँ पे यूज़ कर सकती हैं। तो क्योंकि ये कपड़ा आपका दिखेगा नहीं, ये सिर्फ फोम पे सिलाई लगाने के लिए हमें इस कपड़े को लगाना होता है। तो यहाँ पे आप कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकती हैं। उसके बाद हम चारों तरफ से इस तरह से सिलाई लगा के इसे फिक्स कर लेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे और फिर इसे इस तरह से खाने खाने बना करके हम सिलाई लगा लेंगे। चाहे तो आप सीधी सिलाई लगा लें, चाहे तो आप खाने बना लें, जो भी आपकी मर्ज़ी हो, जो डिज़ाइन आपको पसंद हो उस हिसाब से आप सिलाई लगा सकती हैं। तो चलिए इसकी सिलाई लगा करके आपको हम दिखाएंगे ये फोम के साथ। तो देखिए हमने इसकी सिलाई इस तरह से लगा ली है। हमने आगे और पीछे वाले दोनों पार्ट में इस तरह से हमने सिलाई लगा करके इसको तैयार कर लिया है। अब जो भी इधर उधर साइड में निकला हुआ कपड़ा है उसे हम सभी को कट कर देंगे। जितना भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा निकला हुआ है सारे कपड़े को हम पहले कट कर देंगे। तो देखिए हमने सभी कपड़े को इस तरह से कट कर दिया है। अब इसको इस तरह से उल्टी साइड रखेंगे और दोनों कंधी को हम जॉइंट कर देंगे। फिर उसके बाद हम इसे इस तरह से खोल लेंगे सिलाई लगाने के बाद। उसी तरह से हम सेम ये अंदर वाले कपड़े को भी सिलाई लगाएंगे। ये कंधा जो दोनों है उसे हम जॉइंट कर लेंगे। दोनों कंधे को हम एक एक सिलाई से जॉइंट कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें इसको अटैच करेंगे। उसके पहले ये हमने एक वेलवेट का मोटा सा कपड़ा लिया है, इसे हम डबल करेंगे और फिर यहाँ से यहाँ तक हम एक एक सिलाई से दोनों साइड हम इसे ज्वाइंट कर देंगे। फिर आगे की साइड से इस तरह से घुमाते हुए एक साइड से दूसरे साइड तक नीचे तक हम ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए हमने इसकी सिलाई कर ली है इस तरह से, पूरे में हमने इसकी सिलाई लगा ली है। अब उसके बाद जो हमने इनर वाला कपड़ा तैयार किया है उसे हम इस पर रखेंगे।
इसके ऊपर रखेंगे इस तरह से और इसे यहाँ से यहाँ तक और दूसरी साइड, और ये हमारा जो आगे का एरिया है पूरा नेक से लेके आगे पूरा साइड से लेके सारे में हम सिलाई लगा लेंगे। एक एक सिलाई से इसे पैक कर देंगे। तो देखिए हमने इसकी भी सिलाई लगा ली है, लगा करके हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब इसे हम सीधी साइड पलटेंगे। इस साइड से भी देख सकती हैं आप, हमने सिलाई लगा ली है। अब इसे सीधी साइड करना है तो इसकी साइड सीधी साइड करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि हमारे कंधे के पास जगह थोड़ा कम होती है, तो इसको बहुत ध्यान से हमें सीधी साइड करना होगा। इस तरह से हम आगे वाले पार्ट को पकड़ के इस साइड साइड से खींच के हम निकालेंगे। देखिए हमने इस तरह से सीधा कर लिया है। तो इस तरह से हमारी जैकेट सीधी हो चुकी है। अब हमें साइड की सिलाई करना है तो वो सिलाई अगर हम अंदर की करेंगे तो अंदर की सिलाई नहीं हो पाएगी, क्योंकि हमने ये जो जॉइंट, ये पट्टी जो जॉइंट की है इसकी वजह से हम अंदर की सिलाई नहीं कर सकते। तो इसलिए हम इसे इस तरह से रखेंगे और ये वाला जो नीचे का हिस्सा है इसकी हम अंदर की सिलाई पहले कर लेंगे। तो यहाँ से हम पहले कपड़े को पकड़ेंगे और यहाँ तक हम एक सिलाई लगा लेंगे। उसी तरह से हम आगे वाले पार्ट में भी दोनों साइड, आगे की दोनों साइड हम उसी तरह से सिलाई लगाएंगे, यानी कि पीछे वाला और आगे वाला दोनों को हम अंदर की सिलाई करके इसे तैयार कर लेंगे। फिर उसके बाद हम साइड वाली सिलाई से पैक कर देंगे। इस तरह से इसे फोल्ड करके यहाँ से यहाँ तक हम एक एक सिलाई से इसे पैक कर देंगे। तो देखिए हमने जैकेट की सिलाई पूरी कंप्लीट कर ली है। अब इसकी सीधी साइड करके हम आपको दिखा दें। तो इस तरह से हमने इसकी सीधी साइड कर ली है। हमारी जैकेट बन करके पूरी तरह से कंप्लीट हो चुकी है। आप चाहें तो इसमें बटन लगा लें या चाहें तो यहाँ पर ये दोनों के बीच में आप चाहें तो यहाँ पर ज़िप लगा लें, कोई भी खूबसूरत सी ज़िप लगा लें या यहाँ ऐसे करके आप बटन लगा लें। तो फ़िलहाल अभी हमने इसमें कुछ भी नहीं लगाया है, वैसे हमें बटन लगाना है इसमें। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से हमारी यह खूबसूरत सी Baby Jacket बनके तैयार है। घर के बचे हुए कपड़े से अभी आप बना सकती हैं या कोई भी आप एक्स्ट्रा कपड़ा जो भी हो आपके पास, या कोई भी प्रिंटेड खूबसूरत सा कपड़ा हो, कोई भी कपड़ा हो, आप उससे इस तरह की खूबसूरत सी जैकेट बना करके अपने बच्चों को घर पे बना करके पहना सकती हैं और अपने पैसों की भी बचत कर सकती हैं और बच्चों को हर हमेशा आप नए नए कपड़े भी इस तरह से बना के पहना सकती हैं। तो फ्रेंड्स आज की हमारी जैकेट की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, उम्मीद है कि वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो LIKE SHARE ज़रूर करें और COMMENT करके हमें ज़रूर बताएं। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।